नमस्कार दोस्तों, मैं राजिका अग्रवाल आपकी साइंस टीचर एक बार फिर स्वागत करती हूँ आपका इस मंच पे। साइंस को बेहतर ढंग से पढ़ने के लिए, ट्रिक्स के साथ पढ़ने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे इस चैनल सीईटी Mission Gyan, जो आपको प्रोवाइड करता है बेहतर कंटेंट। मुझसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए मेरी वीडियोस को और पढ़ते रहिए साइंस एक बढ़िया तरीके से, मज़ेदार तरीके से। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक जिसका नाम है acid base और सॉल्ट। आज हम कवर करने वाले हैं acid और बेस, यानी कि अम्ल और क्षार। देखिए, सबसे पहले acid base पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स क्या है? सूचक, मतलब रिश्तेदार। रिश्तेदार क्या करते हैं? सूचनाएं देते हैं और टाइम टाइम पे अपना कलर चेंज करते हैं। नानी के आ गए, नानी के सगे हो गए, मामा के आ गए, मामा के सगे हो गए। तो ये क्या करते हैं, टाइम टाइम पे अपना कलर चेंज करते हैं। उसी तरीके से ये जो इंडिकेटर्स हैं ये भी अलग-अलग सॉल्यूशन में जाके अपना जो कलर है उसे चेंज करते रहते हैं। जो इंडिकेटर्स हैं वो होते हैं तीन टाइप के, जिसमें फर्स्ट आते हैं नेचुरल इंडिकेटर्स, यानी कि प्राकृतिक सूचक। नेचुरल है मतलब नेचर में प्रेजेंट होंगे। तो ये जो नेचुरल इंडिकेटर है, प्राकृतिक सूचक है, वो किससे प्राप्त होते हैं? ये होते हैं लिटमस, जो कि प्राप्त होते हैं थैलोफाइटा ग्रुप के प्लांट से। कौन से? थैलोफाइटा। एग्जाम में पूछ लिया जाए कि किस ग्रुप से ये जो लाइक लिटमस है वो प्राप्त किए जाते हैं, तो क्या लगाना है? थैलोफाइटा। उसके कुछ प्लांट्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं लाइकेन। लाइकेन क्या है? शैवाल और कवक जब सहजीवी जीवन यापन करते हैं तो उन्हें हम कहते हैं लाइकेन्स। ये क्या करते हैं? साथ साथ अपना जीवन यापन करते हैं, मतलब एक दूसरे को एक दूसरे को करेगा फूड प्रोवाइड और दूसरा पहले को करेगा शेल्टर प्रोवाइड, मतलब रहने का स्थान प्रदान करेगा। तो ये जो लाइकेन्स है वो क्या है? सहजीवी जीवन यापन करने वाले हैं और जो लिटमस है वो बनाया जाता है इन्हीं लाइकेन से। आया समझ में? अब देखिए, ये जो लिटमस है जब इसको अपन एसिडिक सॉल्यूशन में डालते हैं तो एसिडिक सॉल्यूशन के अंदर क्या होता है? ब्लू कलर चेंज हो जाता है रेड के अंदर, मतलब नीला लिटमस चेंज हो जाएगा लाल लिटमस के अंदर। कौन से सॉल्यूशन में? एसिडिक सॉल्यूशन में, मतलब अम्लीय विलयन में। और क्षारीय विलयन के अंदर क्या होगा? जो रेड कलर है वो किस में चेंज हो जाएगा? ब्लू कलर में चेंज हो जाएगा। कौन से कलर में? ब्लू कलर के अंदर चेंज हो जाएगा बेसिक सॉल्यूशन में, क्षारीय विलयन में। इनकी जो पीएच होती है वो होती है 4.8 से 8.3 के बीच में। कितनी होती है पीएच? 4.8 से 8.3 के बीच में। तो जो लिटमस पेपर है वो किससे प्राप्त करते हैं? लाइकेन से प्राप्त करते हैं, ठीक है। और ये क्या है? Natural indicator. सेकंड अपने आते हैं कृत्रिम सूचक, जिन्हें हम कहते हैं सिंथेटिक इंडिकेटर्स। इसके अंदर हम दो लेंगे, methyl orange, second phenolphthalein. Methyl orange जो है वो होता है ऑरेंज कलर का, लेकिन जब इसको अपन एसिडिक सॉल्यूशन के अंदर डालेंगे, क्या करेंगे? एसिडिक सॉल्यूशन के अंदर डालेंगे तो ये जो मिथाइल ऑरेंज का ऑरेंज कलर है वो किस में चेंज हो जाएगा? रेड कलर में चेंज हो जाएगा। कौन से कलर में चेंज हो जाएगा? रेड कलर में एसिडिक सॉल्यूशन के अंदर। और जब इसको अपन बेसिक सॉल्यूशन के अंदर डालेंगे, क्षारीय विलयन में डालेंगे, तो ये अपना कलर चेंज कर लेगा येलो में। कौन सा कलर चेंज हो जाएगा? येलो कलर में ये चेंज हो जाएगा मिथाइल ऑरेंज। आया समझ में? थर्ड अपना है फिनोप्थेलिन। इसका जो क्वेश्चन है ये रीट में पूछा गया है कि जो कृत्रिम सूचक है उसमें कौन सा इंडिकेटर हम यूज में लेते हैं, तो ऑप्शन अपन को क्या लगा के आना था? फिनोप्थेलिन। ये जो फिनोप्थेलिन होता है ये होता है कलरलेस। कैसा होता है? ये होता है अपना कलरलेस। जब इसको अपन एसिडिक सॉल्यूशन के अंदर डालेंगे, अम्लीय विलयन के अंदर डालेंगे, तो ये अपना कोई भी कलर चेंज नहीं करेगा, ये कलरलेस का कलरलेस ही रहेगा। लेकिन जब इसको अपन बेसिक सॉल्यूशन के अंदर डालेंगे तो बेसिक सॉल्यूशन में ये अपना कलर चेंज कर लेगा और कैसा हो जाएगा? पिंक कलर का हो जाएगा। जो फिनोफ्थेलिन है, लड़कियों जैसा नाम लग रहा है, लड़कियों को कौन सा कलर पसंद होता है? पिंक कलर पसंद होता है। तो बस जो फिनोफ्थेलिन है वो बेसिक सॉल्यूशन के अंदर कौन सा कलर दे देगा? Pink colour. Next अपने आते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स, यानी कि गंध सूचक। गंधक सूचक मतलब जो खुशबू अपनी चेंज कर ले, अपनी स्मेल जो है वो चेंज कर ले, उन्हें हम कहते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स। इसके जो एग्जाम्पल है वो आ जाएंगे वनीला हो गया अपना, अनियन हो गया। ये अलग अलग सॉल्यूशन में जाके अपनी जो स्मेल है उसको चेंज कर लेते हैं और इन्हें हम कहते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स, यानी कि गंधक सूचक। पता चल गया कि भाई इन्होंने अपना जो अलग अलग सॉल्यूशन में जो है कलर चेंज कर लिया। अब अपन इसके अंदर पढ़ रहे हैं कि एसिडिक, बेसिक, तो ये है क्या, acid क्या है, बेस क्या है। तो चलिए अब अपन इसको पढ़ते हैं। सबसे पहले अपन लेते हैं acid यानी कि अम्ल। क्या कहते हैं इसको इंग्लिश में? Acid. जो भी यौगिक H plus ion देते हैं वाटर के अंदर, कोई भी यौगिक लिया, कोई भी कंपाउंड लिया, वाटर के अंदर डिसॉल्व किया उसको, अगर उसने H plus ion दे दिया तो वो क्या हो गया acid. जैसे मान लो HCl, इसको वाटर में डिसॉल्व किया अपन ने, वाटर में डिसॉल्व करने के बाद अगर इसने H plus ion दिए तो मतलब ये हो गया अपना acid. आया समझ में? acid जो होते हैं वो स्वाद में खट्टे होते हैं। जितनी भी खट्टी चीजें हैं वो होंगी acid, यानी कि स्वाद में खट्टी लग रही है तो अम्ल होंगी। अब देखो स्वाद में खट्टे का आप नींबू खाते हैं, ऑरेंज खाते हैं, स्वाद में खट्टे हैं, उनके अंदर कोई acid प्रेजेंट है, उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं सिट्रिक acid. दही लैक्टिक acid. जितने भी ये कोको कोला और ये पेय पदार्थ है, इसके अंदर सोडा है, उसके अंदर कौन सा acid है? Carbonyl acid. एप्पल है मैलिक acid. चींटी ने काट दिया, कौन सा acid है? तो उसके अंदर है फॉर्मिक acid. वो जला रहा है एक तरीके से अपन को, जो जलाने का काम करे, स्वाद में खट्टे हो, उन्हें हम कहेंगे acid यानी कि अम्ल। ये acid क्या करते हैं, किसी भी धातु के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं। धातु के साथ जैसे अपन ने ले लिया acid H two S O four, इसकी अभिक्रिया करवा दी कॉपर के साथ, तो ये कौन सी गैस रिलीज करते हैं? H2 gas जो है वो रिलीज करते हैं। ये है अम्ल की प्रॉपर्टी। ये विद्युत के अच्छे सुचालक होते हैं, गुड कंडक्टर्स ऑफ करंट। ठीक है, नेक्स्ट, अगर सोडियम बाइकार्बोनेट की किसी भी acid के साथ अपन रिएक्शन करवाते हैं, क्या करेंगे? सोडियम बाइकार्बोनेट है उसकी acid के साथ जब अपन रिएक्शन करवाते हैं तो जो CO2 gas है वो रिलीज होती है। कौन सी गैस रिलीज होती है? CO2 gas. अब देखिए कि अब कुछ इसके एग्जाम्पल अपन देखते हैं, जैसे HCl हो गया, H2SO4 हो गया, इसको अपन कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक acid, इसको अपन कहते हैं सल्फ्यूरिक acid, HNO3 हो गया मतलब nitric acid, CH3COOH हो गया मतलब एसिटिक acid. ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो है कि है प्रबल अम्ल। अब जो acid होते हैं वो स्ट्रॉन्ग है या वीक है, ये हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा acid जो है वो स्ट्रॉन्ग है, कौन सा acid जो है वो वीक है। तो देखो, जब भी किसी भी कंपाउंड में, जब किसी acid में कार्बन की जब मॉलिक्यूल्स ज़्यादा हो तो जो वो अम्लीय होता है वो कम हो जाता है, मतलब वो दुर्बल अम्ल कहलाता है। अब इसके अंदर देखो कार्बन मॉलिक्यूल्स है और के कंपैरिजन में तो इसकी जो एसिडिटी है वो कम हो जाती है, मतलब ये दुर्बल अम्ल हो जाएगा और ये जो है वो क्या हो जाएंगे, प्रबल अम्ल हो जाएंगे। अब देखो जो acid है उनकी पीएच क्या होती है, सात से कम होती है। पीएच मतलब पावर ऑफ हाइड्रोजन, या फिर अपन कह सकते हैं हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, उसे हम कहते हैं पीएच वैल्यू। ये ऐसे एक पीएच स्केल होता है जिसपे जीरो, सेवन, फोर्टीन ऐसे लिखा होता है। अगर जीरो से सात के बीच में उसकी पीएच वैल्यू है तो वो हो जाएगा एसिडिक। अगर सात से चौदह के बीच में पीएच वैल्यू है तो वो हो जाता है बेसिक, और अगर सात है तो वो हो जाता है न्यूट्रल। कैसा हो जाता है? न्यूट्रल मतलब उदासीन। जो शुद्ध जल है, प्योर वाटर है, उसकी जो पीएच वैल्यू होती है वो होती है अपनी सेवन। कितनी होती है? सेवन। और जब अम्लीय है, अगर मान लो सात से कम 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 जाता जाए तो जितना कम पीएच होगा वो उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग acid होगा। जैसे मान लो HCl है, इसकी जो पीएच वैल्यू होती है वन पॉइंट टू, तो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग acid है, है कि नहीं है? अगर किसी acid की वैल्यू पाँच, छः या फिर सिक्स पॉइंट टू, सिक्स पॉइंट थ्री इतनी हुई तो ये वीक acid हो जाएगा क्योंकि इसकी पीएच ज़्यादा है। जब इधर की साइड आएंगे तो वो उतना ही स्ट्रॉन्ग acid होता चलेगा। आया समझ में? नेक्स्ट अपन देखते हैं कुछ जो नेचुरल रिसोर्सेज है acid के लिए, वो जैसे सिरका है, सिरका के अंदर कौन सा acid है? Acetic acid. दही के अंदर कौन सा acid है? Lactic acid. पेय पदार्थ है उनके अंदर कार्बोनिल acid मैंने आपको बताया। एप्पल के अंदर मैलिक acid होता है, चींटी के अंदर फॉर्मिक acid होता है, और नींबू संतरे के अंदर सिट्रिक acid. जितने भी खट्टे फ्रूट्स होते हैं उनके अंदर कौन सा होता है? सिट्रिक acid प्रेजेंट होता है। टमाटर के अंदर ऑक्सैलिक acid, चींटी का डंक फॉर्मिक acid, सेब मैलिक acid और soda water carbonyl acid. Exam में क्वेश्चन बनते हैं कई बार कि किसके अंदर कौन सा acid प्रेजेंट होता है, तो आप ये याद कर सकते हैं कि किसके अंदर कौन सा acid प्रेजेंट है। ठीक है, आया समझ में? नेक्स्ट अपने आते हैं प्रबल अम्ल। दुर्बल अम्ल मैंने आपको बता दिया, H C L, H N O three, H two S O four, इनके पीएच के बेसिस पे ये जो है वो प्रबल अम्ल है और इसमें कार्बन कंपाउंड जो है, कार्बन मॉलिक्यूल जो है वो ऐड ऑन हो गए, इस वजह से ये जो क्या हो गया, ये हो गया अपना वीक acid इनके कंपैरिजन में। ठीक है, एग्जाम में जो और क्वेश्चन बनते हैं वो बनते हैं कि भाई acid जो है उनके क्या यूज़ है, किस किस चीज़ों में जो acid है उनको उपयोग में लिया जाता है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं हाइड्रोक्लोरिक acid HCl के बारे में। HCl जो है उसे हम कहते हैं नमक का अम्ल। क्या कहते हैं? नमक का अम्ल।
ठीक है, इसका जो यूज़ है वो होता है टॉयलेट क्लीनिंग में, टॉयलेटों की सफाई में जो acid यूज़ में लिया जाता है उसे अपन कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक acid. क्लोराइड के निर्माण में, नमक के शोधन में जो acid यूज़ में लिया जाएगा उसे अपन कहेंगे H C L. Textile rubber in, rubber industry में जो acid यूज़ में लिया जाएगा वो है हाइड्रोक्लोरिक acid. सेकेंड अपना आता है nitric acid H N O three. Night में जो है वो शोर कम होता है तो इसे अपन कहते हैं शोरे का अम्ल। याद रहेगा इससे, शोरे का अम्ल यानी कि नाइट्रिक acid. इसका जो मेजर उपयोग है वो किया जाता है जितने भी विस्फोटक पदार्थ हैं उनको बनाने में जो acid यूज़ होता है उसे अपन कहते हैं नाइट्रिक acid. या आप स्टार लगा सकते हैं क्योंकि ये अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम के लिए कि विस्फोटक पदार्थों में कौन सा acid जो है वो यूज़ लिया जाता है, तो अपना क्या आएगा, नाइट्रिक acid. अमोनियम नाइट्रेट उर्वरक बनाने में नाइट्रिक acid यूज़ में लिया जाता है। सोने चांदी जो धातुएं हैं उनके शुद्धिकरण में, उनको प्योर करने में, प्योरीफाई करने के लिए जो acid यूज़ में लिया जाता है उसे अपन कहते हैं नाइट्रिक acid. थर्ड अपना आता है सल्फ्यूरिक acid, जिसे अपन कहते हैं सल्फर की जो गंध है वो आपने सुना होगा उसके बारे में, सल्फर की जो गंध है वो बहुत ज़्यादा तेज होती है तो उसे अपन कहते हैं गंधक का अम्ल, मतलब सल्फ्यूरिक acid. अमोनियम सल्फेट के निर्माण में सल्फ्यूरिक acid का, बैक्टीरियो के निर्माण में और रंग, कपड़ा, कागज, फैब्रिक इंडस्ट्रीज में जो है वो सल्फ्यूरिक acid का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट अपना आता है एसिटिक acid. सिरका बनाने में, अचार में, अचार में जो सिरका डालते हैं वो कौन सा acid होता है जिससे वो खट्टा लगता है, उसे कहते हैं अपन एसिटिक acid, एथेनॉइक acid. खाने की चीज़ों में या कुछ दवाइयों के निर्माण में जो acid यूज़ में लिया जाता है वो है अपना एसिटिक acid. फोटो फिल्म के निर्माण में और सफ़ेदा बनाने में जो acid यूज़ में होता है वो है अपना एसिटिक acid. ये थे कुछ अपने acid और acid के बारे में इंफॉर्मेशन। acid और बेस से रिलेटेड कुछ साइंटिस्ट ने कुछ थ्योरीज दी थी, जिसमें से अपनी पहली आती है आरेनियस कॉन्सेप्ट। कौन सी? Arrhenius concept. अगर कोई भी यौगिक वाटर में डिसॉल्व होके H plus ion दे तो उसे अपन कहते हैं acid. क्या कहेंगे? Acid. और अगर OH आयन दे तो उसे अपन कहते हैं बेस यानी कि क्षार। और ये वाला कॉन्सेप्ट किसने दिया अपन का? आरेनियस ने दिया। किसने? आर ए आरेनियस ने। आया समझ में? सेकंड अपनी ये थ्योरी दी थी ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने। ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने क्या कहा था? देखो, एक कोई परमाणु है, उसके नाभिक में क्या प्रेजेंट है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ठीक है, प्रोटॉन के ऊपर कौन सा चार्ज? Positive charge. न्यूट्रॉन के ऊपर कौन सा चार्ज? कोई भी चार्ज नहीं। ये जो न्यूट्रॉन होता है वो उदासीन होता है, और जो इलेक्ट्रॉन है इसकी कक्षाओं में चक्कर लगाता रहता है, जिसके ऊपर कौन सा चार्ज होता है? Negative charge. अब देखिए जो प्रोटॉन है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, H plus है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ये H plus आयन दे रहा है, मतलब कि प्रोटॉन दे रहा है, मतलब प्रोटोजेनिक हो गया, प्रोटॉन दिया इसने तो क्या हो गया? प्रोटोजेनिक। और जिसने प्रोटॉन लिया उसे अपन कहते हैं प्रोटोफिलिक। क्या क्या कहते हैं? प्रोटोफिलिक। और ये प्रोटोजेनिक और प्रोटोफिलिक वाली जो थ्योरी दी वो दी थी ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने। क्या कहा था ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने? कि जो भी कंपाउंड्स है वो पॉजिटिव है, मतलब ये H plus आयन दे रहे हैं, प्रोटॉन दे रहे हैं, मतलब ये क्या हो गए? प्रोटोजेनिक हो गए, तो इन्हें अपन कहते हैं acid. क्या कहते हैं अपन इन्हें? Acid कहते हैं। और जो प्रोटोफिलिक होते हैं उन्हें अपन कहते हैं बेस। और ये थ्योरी दी थी अपन ने, अपन की ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने। एक थर्ड कॉन्सेप्ट दिया था, किसने दिया था? लेविस ने दिया था। हिंदी में अपन उसे कहते हैं लुईस का सिद्धांत। लुईस ने क्या बोला था कि जो भी कंपाउंड्स इलेक्ट्रॉन लोन पेयर लेते हैं, इलेक्ट्रॉन लोन पेयर, जो भी कंपाउंड इलेक्ट्रॉन लोन पे लोन पेयर लेंगे उन्हें अपन कहेंगे acid, और जो भी कंपाउंड इलेक्ट्रॉन लोन पेयर दे देंगे मतलब डोनेट करेंगे उन्हें अपन कहेंगे बेस। क्या कहेंगे अपन उन्हें? बेस कहेंगे। आए समझ में? तीन कॉन्सेप्ट, आरेनियस, ब्रॉन्स्टेड लॉरी और थर्ड अपना दिया था लेविस या फिर लुईस ने। इसको याद करने की एक बेहतर ट्रिक है, याद भी रह जाएगा कि कौन सा कॉन्सेप्ट किसने दिया था और भूलोगे भी नहीं कि acid के अंदर आएगा ये या बेस के अंदर आएगा। तो देखिए जल्दी से इस ट्रिक को लिख लीजिए। अपनी ट्रिक है ई लो इलेक्ट्रॉन। क्या है? देसी ट्रिक है एकदम। ई लो इलेक्ट्रॉन बन लो प्रीटी। क्या है? ई लो इलेक्ट्रॉन बन लो प्रीटी और दे दो हाइड्रोजन। क्या है? ई लो इलेक्ट्रॉन बन लो प्रीटी और दे दो हाइड्रोजन, दे दो हाइड्रोजन। अब देखो इसको कैसे डिकोड करना है। ई से अपन का बन गया लुइस, क्या बन गया? लुइस बन गया, ठीक है।
ई लो इलेक्ट्रॉन मतलब acid को अपन ने क्या दे दिए, इलेक्ट्रॉन लोन पेयर दे दिए। ये जो ट्रिक है वो है अपनी acid के लिए। ये acid के लिए अपन को याद है तो बेसिक की जस्ट इससे अपोजिट हो जाएगी। तो देखो इसको अपन ने दे दिया acid को इलेक्ट्रॉन लोन पेयर, ठीक है। तो ई लो इलेक्ट्रॉन, बन लो प्रीटी, बन लो से अपन ने बनाया ब्रॉन्स्टेड लॉरी, और प्रीटी मतलब प्रोटोजेनिक। तो प्रोटोजेनिक कौन है अपना, acid है। आया समझ में? और, और से बन गया अपना आरेनियस, दे दो हाइड्रोजन, जो मतलब हाइड्रोजन देगा मतलब acid है, H प्लस आयन देगा, acid हो गया। तो इस ट्रिक से अपन के तीनों कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गए, अपन को ये भी याद हो गया कि acid क्या करेगा और बेस क्या करेगा। आया समझ में इस ट्रिक से आपको कि कौन सी कॉन्सेप्ट किसने दी थी? तो ये कॉन्सेप्ट दी थी अपन की ये तीनों अलग-अलग साइंटिस्ट ने अपनी अपनी थ्योरीज। अब अपन पढ़ते हैं बेस के बारे में, मतलब क्षारकों के बारे में। अपन ने acid के अंदर देखा कि अपन को एक ट्रिक और याद करनी थी acid के अंदर, बार। क्या ट्रिक याद करनी थी? बार, जो ब्लू कलर से रेड कलर में चेंज होता है एसिडिक के अंदर, ब्लू लिटमस चेंज हो जाएगा रेड लिटमस के अंदर, कौन से सॉल्यूशन में? एसिडिक सॉल्यूशन में। तो बस अपन को याद ही नहीं रखना है कि बेस में क्या होगा, बस एक ये याद रख लो, बार नाम से ब्लू से चेंज हो गया रेड में एसिडिक सॉल्यूशन में, तो बेस सॉल्यूशन में क्या होगा? जस्ट अपोजिट हो जाएगा, तो रेड चेंज हो जाएगा ब्लू के अंदर, कौन से सॉल्यूशन में? बेसिक सॉल्यूशन में। आया समझ में? तो क्षार क्या होते हैं? जो OH आयन देंगे, कौन से आयन? जो OH आयन देंगे उन्हें हम कहते हैं बेस यानी कि क्षारक, जो H प्लस आयन देंगे उन्हें हम कहते हैं acid यानी कि अम्ल। अब, अ, जो बेस है उन्होंने क्या किया, लाल लिटमस को चेंज कर दिया नीले लिटमस में। किसमें चेंज कर दिया? नीले लिटमस में। अम्ल जो थे वो विद्युत के सुचालक थे, सेम जो प्रबल क्षार है वो भी विद्युत के सुचालक होंगे। क्या होंगे? विद्युत के सुचालक होंगे। अम्ल जो थे वो स्वाद में खट्टे थे, लेकिन जो स्वाद में कड़वे होंगे मतलब छी, क्षार से छी, छी से मतलब क्षार, स्वाद में कड़वे, तो जो स्वाद में कड़वे होंगे उन्हें हम क्या कहेंगे? बेस कहेंगे, क्षारक कहेंगे। अब देखिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स अपन देख सकते हैं, जैसे NaOH, तो ये कौन सा क्या देगा एक्वस सॉल्यूशन के अंदर? OH माइनस। KOH क्या देगा? <coughs> OH minus. आया समझ में? तो ये जो है वो क्या है, कुछ बेस है। अपन ने अम्ल के अंदर देखा था कि जो पीएच वैल्यू है अपनी वो क्या थी, 0 से 7 के बीच में, तो मतलब वो acid है। लेकिन अगर 7 से 14 के बीच में होगी पीएच वैल्यू तो वो क्या होगा, वो बेस होगा, मतलब वो क्षारीय होगा। और 7 से जब 14 के तरफ जाएगा, साइड जाएगा, तो जितनी पीएच जब बढ़ती जाएगी वो उतना ही ज़्यादा बेसिक होता जाएगा, वो उतना ही ज़्यादा क्षारीय प्रवृत्ति का होता जाएगा। अब देखो, जब अपन किसी भी एक तरीके से क्षारकों को अपन बोलते हैं राख, क्या बोलते हैं, राख। अगर अपन ने इसको वाटर में डिसॉल्व किया और अगर ये वाटर में डिसॉल्व हो गए, एल्कली सोल्यूशन बना लिया, तो ये मतलब बेस है। लेकिन वाटर में अगर डिसॉल्व नहीं हुए, एल्कली सोल्यूशन नहीं बनाया, तो ये बेस नहीं है। तो इसका क्या मतलब हुआ, जो भी कंपाउंड वाटर में डिसॉल्व हो गए तो वो बेस है, लेकिन अगर वाटर में डिसॉल्व नहीं हुए तो वो बेस नहीं है। आया समझ में? जो प्रबल क्षार है वो अपने हो गए सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। दुर्बल क्षार अपने हो गए एल्यूमिनियम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड। जो प्रबल अम्ल है वो हमने पढ़े थे hydrochloric acid, H C L, H two S O four, H N O three, acetic acid, C S three, C double O H. और जो प्रबल क्षार है वो हो गई ये अपनी। आया समझ में? कंपेयर करके पढ़ेंगे तो ज़्यादा इजी रहेगा एज कंपेयर टू के सिंगल सिंगल हम पढ़ रहे हैं। कंपैरिजन करके दोनों को पढ़िए, ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। चलिए अब देखते हैं बेस के क्या उपयोग है, क्षारकों के क्या उपयोग है, कौन सा क्षारक किस काम में लिया जाता है। जैसे अपन ने देखा एच सी एल जो है क्लोराइड के फॉर्मेशन में, नमक के शोधन में इसमें काम में लिया जाता है। उसी तरीके से अपन देखेंगे बेस के क्या उपयोग है। सबसे पहला अपना आता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। साबुन के निर्माण में जो अपने बेस है जो यूज में लिए जाते हैं वो है अपने sodium hydroxide, M G O H two, magnesium hydroxide, इसे अपन कहते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। क्या कहते हैं? Milk of magnesia. Milk of magnesia, इसकी पीएच वैल्यू जो होती है वो होती है 10। कितनी वैल्यू होती है इसकी? पीएच वैल्यू होती है 10। इसका उपयोग क्या किया जाता है? पेट संबंधी बीमारियों की जो दवा बनाने में जो बेस यूज में लिया जाता है उसे अपन कहते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। देखिए अपने जठर रस है एच सी एल, उसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है? अप्रॉक्सीमेट 1.2, मतलब ये अम्लीय प्रकृति का है। जब बहुत ज़्यादा अपन ये फास्ट फूड खा लेते हैं या पेट में अम्लीयता ज़्यादा हो जाती है, एसिडिटी हो जाती है, तो ये जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है ये क्षारीय प्रवृत्ति का है, तो एसिडिटी को कम करने के लिए बेस देना पड़ेगा। उसके लिए जो दवाइयों में उपयोग लिया जाता है उसको अपन क्या कहते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। या फिर पेट की अम्लीयता दूर करने के लिए जो बेस यूज में लिया जाता है उसे अपन कहते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड MgOH का होल टू। इसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है, टेन होती है। नेक्स्ट अपना आता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड। अमोनियम हाइड्रोक्साइड का क्या उपयोग है? कपड़ों पे जब ग्रीस के धब्बे लग जाते हैं, जो साइकिल रिपेयर करते हैं, मोटरसाइकिल रिपेयर करते हैं, तो नया नया जब ग्रीस लगवाते हैं तो कपड़ों पे दाग धब्बे लग जाते हैं, उसको हटाने के लिए जो बेस यूज में लिया जाता है उसे अपन कहते हैं ammonium hydroxide N H four O H. Next अपना आता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। जितनी भी सजावटी वस्तुएं पीओपी से बनती है, प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनती हैं, या फिर जब हड्डियां टूट जाती है तो प्लास्टर चढ़ता है, प्लास्टर किसका चढ़ता है, पीओपी का चढ़ता है, उसमें जो बेस यूज लिया जाता है उसे अपन कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर किसमें काम है, सुंदरता बना निखारने के लिए जो ब्लीचिंग पाउडर है उसको यूज लेते हैं, उसे बनाने के लिए कौन सा जो अपना बेस है वो यूज में लिया जाता है उसे अपन कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। चूना पोतने में उसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है। मरहम पट्टी हेतु भी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है। चमड़े के ऊपर से बाल साफ करने में, कठोर जल को मृदु बनाने में जो बेस यूज होता है उसे अपन कहते हैं calcium hydroxide. Milk of magnesia का मैंने आपको बता ही दिया, पेट की अम्लीयता को दूर करने में जब एसिडिटी हो जाती है, बहुत ज़्यादा जठर रस का स्रावण होता है एचसीएल का, तो उसको कम करने के लिए MgOH2 है उसको अपन यूज़ में लेते हैं, क्योंकि इसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है, टेन होती है, मतलब ये बेस है। नेक्स्ट अपना आता है बुझा हुआ चूने का उपयोग घरों की पुताई में और लोहे के निष्कर्षण में। एग्जाम में क्वेश्चन बन ही जाते हैं कि भाई इसका उपयोग किस में किया जाता है या फिर इस चीज़ में कौन से acid कौन से बेस का उपयोग किया जाता है। अब अपन बार बार एक जो है वो कॉन्सेप्ट लेके आ रहे हैं कि पीएच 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 है क्या एक्चुअली में। पीएच होती है पावर ऑफ हाइड्रोजन या फिर पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। तो देखो पीएच वैल्यू के क्वेश्चन जो है एग्जाम में किस तरीके से पूछे जाते हैं। पीएच वैल्यू का या तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा कि इसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है, इसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है, या फिर एक छोटा सा न्यूमेरिकल देके आपसे पीएच वैल्यू के क्वेश्चन जो है वो पूछे जा सकते हैं। तो देखो सबसे पहले अपन को पता होना चाहिए कि पीएच वैल्यू होती क्या है। क्या होती है? पावर ऑफ हाइड्रोजन, मतलब potential of hydrogen. PH value क्या हो गई?
Logarithm value of hydrogen concentration, hydrogen आयनों की सांद्रता, इसे अपन कहते हैं पीएच वैल्यू। एक ये पीएच स्केल होता है, क्या होता है? पीएच स्केल होता है। उस पे 0, 7, 14 आपको बता ही दिया, 0 से 7 के बीच में होगा मतलब एसिडिक होगा, अम्लीय होगा। 7 से 14 के बीच में होगा मतलब क्षारीय होगा, बेसिक होगा। ठीक है, क्या होगा? बेसिक होगा। और 7 है तो मतलब न्यूट्रल होगा, उदासीन होगा। क्या होगा? उदासीन। जैसे शुद्ध जल की जो पीएच होती है वो क्या होती है? 7 होती है, न्यूट्रल होती है। अब देखो पीएच वैल्यू जो है वो कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे इसके क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे मान लो आपको एक क्वेश्चन दे दिया कि टेन टू की पावर माइनस फाइव इस कंसंट्रेशन HCl की, HCl की पीएच वैल्यू ज्ञात कीजिए। तो अब आपको कैसे ज्ञात करेंगे इसकी पीएच वैल्यू? ऐसे देख के घबराना नहीं है कि ये क्या पूछ लिया अपन को तो आता नहीं है। तो देखो अगर ऐसे दे रखा हो और इधर देख लिया कि ये acid है, मतलब H प्लस देगा ये, ठीक है, तो सीधे सीधे H प्लस दे रहा है, तो क्या करना है, इस पावर को प्लस में चेंज कर देना है और ये जो है वो इसकी क्या हो जाएगी, पीएच वैल्यू। तो इसकी पीएच क्या हो जाएगी, 5। कितनी हो जाएगी, 5 हो जाएगी। जैसे मान लो दे दिया ten to power minus three H two S O four की पीएच वैल्यू बताइए, तो क्या हो जाएगा अपना, इसकी पीएच वैल्यू कितनी हो जाएगी, पीएच वैल्यू 3 हो जाएगी। अब देखो सेकेंड टाइप के क्वेश्चन जो है वो कैसे बन सकते हैं पीएच वैल्यू के। अगर मान लो अपन को दे दे एन बाई टेन टू की पावर नाइन के ओ एच की पीएच वैल्यू बताइए। अब इसको अपन कैसे सॉल्व करेंगे बताओ, इसकी पीएच वैल्यू कितनी आएगी। अब आप कहेंगे इसको ऊपर ले जाओ और इसकी पीएच वैल्यू हो गई 9, तो 9 क्या एसिडिक होता है, H है, H है तो 7 से कम होनी चाहिए, मतलब गलत कर रहे हो क्वेश्चन। 7 से ऊपर आया तो समझ जाइए क्वेश्चन गलत हो रहा है अपना, क्योंकि हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन कितनी होनी चाहिए, 7, 0 से 7 के बीच में होनी चाहिए ना। तो देखो 9 है मतलब गलत है, क्वेश्चन सही करने की अपन को जरूरत है। तो देखिए यहाँ पे देखिए क्या लिख रहा है, ये क्या लिख रहा है, के ओ एच है, मतलब ये जो कंसंट्रेशन आएगी वो किसकी आएगी, पीएच वैल्यू किसकी आएगी, OH की आएगी। तो एक फॉर्मूला होता है pH plus POH is equal to 14। क्या होता है, H plus OH is equal to 14। ये जो अपन कंसंट्रेशन आई, अपन जब इसको ऊपर लेके गए तो ये किसकी आई, OH की आई, तो ये तो हो गई अपनी 9। देखो इधर pH प्लस ये हो गई 9, ठीक है, इज इक्वल टू 14। अब pH is equal to 14 minus 9, 9 गए तो कितने बचे, pH is equal to 5।
कितने बचे? फाइव। तो पीएच वैल्यू कितनी आ गई अपनी? पाँच आ गई, आ गई ना। तो इस तरीके से छोटे से न्यूमेरिकल दे के आपको पीएच वैल्यू पूछ सकते हैं, उसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि इधर पहले आपको ये देखना है कि इधर के ओ एच दे रखा है या फिर एच सी एल दे रखा है। यहाँ जो दे रखा है सॉल्यूशन उसी के अकॉर्डिंग अपन को पीएच वैल्यू निकाल के आनी है। आया समझ में? ये अपनी होती है पीएच वैल्यू। मैंने आपको कुछ कॉन्सेप्ट और बताए थे यहाँ पे, इन्होंने जैसे एच सी एल है, एच सी एल ने अपना H plus ion दिया था। इसी से रिलेटेड मैंने आपको बताया था कि कुछ कॉन्सेप्ट अपन के साइंटिस्ट हैं उन्होंने दिए थे, आरेनियस, ब्रॉन्स्टेड लॉरी और कौन सा, लेविस ने। तो देखो आरेनियस का बता दिया था जो H plus ion देंगे, कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, जो ट्रिक मैंने आपको बताई केवल वो याद रखिए। कौन सी ट्रिक बताई थी? ई लो इलेक्ट्रॉन, बन लो प्रीटी और दे दो हाइड्रोजन, और दे दो हाइड्रोजन मतलब आरेनियस H plus ion देगा तो क्या हो गया? Acid हो गया। क्या हो गया? Acid हो गया। और जिसने OH दिया वो क्या हो गया? बेस हो गया। सेकेंड, बन लो प्रीटी, ब्रॉन्स्टेड लॉरी, प्रीटी प्रोटोजेनिक, protogenic कौन हो गए? Acid हो गए। मतलब जो प्रोटॉन देंगे वो कौन से हो गए? Acid, और जो प्रोटॉन लेंगे वो कौन हो गए? बेस, मतलब प्रोटोफिलिक। किसने दिया? ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने। थर्ड अपना हो गया लेविस, मतलब लुइस, इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करेंगे, ई लो इलेक्ट्रॉन, ई से बनाया था अपन ने लुइस, ई लो इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर लेंगे इसको, अम्ल को जो सारे इलेक्ट्रॉन लोन पेयर जो है वो दे दो, तो ये क्या हो गए? अम्ल। और जो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर त्याग देंगे, डोनेट कर देंगे, उन्हें अपन कह देंगे बेस, यानी कि क्षार। इसके example A L B R, B R C L three. तो ये कुछ कॉन्सेप्ट है जो acid और बेस के लिए कुछ साइंटिस्ट ने अपने अपने दिए। नेक्स्ट अपन ने देखा pH scale, power of hydrogen, potential of hydrogen. इसमें ये देखिए अगर जीरो से सेवन के बीच में है तो एसिडिक, सेवन से फोर्टीन के बीच में है तो मतलब एल्कलाइन, बेसिक, और सेवन है तो न्यूट्रल। कैलकुलेट कैसे करना है आपको मैंने बता दिया है कि पीएच वैल्यू कैसे अपन निकालते हैं। आया समझ में? अगर पीएच वैल्यू सेवन है तो उदासीन, सात से ज़्यादा है तो क्षारीय, और सात से कम है तो वो अम्लीय है। आया समझ में? अगर देखिए ये लाइन लिखी हुई है कि हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ी तो पीएच वैल्यू जो है वो कम होती जाएगी। तो अपन ने यहाँ देखा, यहाँ सेवन है, जीरो है, हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ती जा रही है, ठीक है, पीएच वैल्यू कम होती जा रही है, मतलब वो जो है वो अम्लीय होता जा रहा है, ठीक है, कैसा होता जा रहा है? अम्लीय होता जा रहा है। इस तरीके से कुछ जो सामान्य पदार्थ हैं उनकी अपन पीएच वैल्यू जो है वो याद कर सकते हैं। जठर रस एच सी एल पेट में होता है, ठीक है। उसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है? 1.2। और जब इसकी मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है तो अपन क्या देते हैं? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया देते हैं, जिसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है? 10 होती है। क्या होती है? 10 होती है। जो अपना ब्लड है उसकी पीएच वैल्यू होती है 7.4। जो प्योर वाटर है उसकी पीएच वैल्यू होती है 7। कितनी होती है? 7। नींबू का रस खट्टा होता है, मतलब एसिडिक है, तो पीएच वैल्यू कितनी होगी? 7 से कम, मतलब 2.2 इसकी पीएच वैल्यू है। NaOH है, मतलब क्षारीय प्रकृति का है। अब क्षारीय है तो मतलब 7 से ऊपर ही होगी पीएच। इसकी पीएच कितनी होती है? 14। अम्लीय वर्षा, अम्लीय है मतलब एसिडिक है, 7 से कम पीएच वैल्यू होगी, इसकी पीएच वैल्यू होती है 5.6 और इससे कम। शरीर का पीएच जो होता है 7 से 7.8 के बीच में होता है। लार 6.5, दूध 6.4 और जो यूरिन है उसकी पीएच वैल्यू होती है 6। इस तरीके से कुछ पीएच वैल्यूज जो है वो आप यहाँ से लिख सकते हैं, याद कर सकते हैं। या तो पीएच वैल्यू का डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है या फिर एक छोटा सा न्यूमेरिकल देके आपसे पीएच वैल्यू जो है वो कैलकुलेट करवा सकते हैं। तो देखो बच्चों, आज हमने क्या क्या पढ़ा, acid, base, indicators, pH value. सबसे पहले अपन ने पढ़े इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स के अंदर प्राकृतिक सूचक, कृत्रिम सूचक और ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स। प्राकृतिक के अंदर लिटमस लाइकेन से प्राप्त किया था, थैलोफाइटा ग्रुप के प्लांट्स हैं, ठीक है। इसमें अगर एसिडिक सॉल्यूशन में देंगे तो अपन को किससे याद रखना था? बार से याद रखना था। ब्लू से अगर रेड में टर्न हो रहा है तो वो है acid, और रेड से ब्लू में टर्न हो रहा है तो वो हो गया बेस अपना। सेकंड अपना अपन ने देखा था मिथाइल ऑरेंज, उसका कलर ऑरेंज कलर का होता है, acid में डालेंगे रेड हो जाएगा और बेस में डालेंगे येलो हो जाएगा। थर्ड फिनोफ्थेलिन देखा था, कलरलेस होता है, acid में कलरलेस रहेगा, बेस के अंदर कौन सा कलर का हो जाएगा? पिंक कलर का हो जाएगा। Third olfactory indicators, olfactory indicators जो अपनी गंध चेंज कर लेते हैं उन्हें कहते हैं ऑल्फैक्टरी। वनीला हो गया, अनियन हो गया। उसके बाद अपन acid बेस को कंपेयर करके देखेंगे। Acid H plus ion देगा, बेस OH माइनस आयन देगा। Acid स्वाद में खट्टे, बेस स्वाद में कड़वे होते हैं। इनके जो कॉन्सेप्ट दिए थे आर्हेनियस ने दिए थे, ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने दिए थे और थर्ड अपने दिए थे लेविस ने, ठीक है। आया समझ में। अम्ल के अंदर एग्जाम्पल अपने थे HCl, H2SO4, nitric acid जिसे अपने कहा था शोरे का अम्ल, एसिटिक Acid. बेस के अंदर जो OH देंगे मतलब NaOH हो गया, KOH हो गया, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये सब हो गए।
इनके यूज़ हमने देखे थे। HCl जिसे हमने नमक का अम्ल कहा था, क्लोराइड के निर्माण में, नमक के शोधन में, इन सब में किसको यूज़ में लिया था? टॉयलेट क्लीनिंग में HCl को यूज़ में लिया था। नाइट्रिक Acid जिसे हमने कहा था शोरे का अम्ल, नाइट में शोर कम होता है, उससे अपन ने याद किया था शोरे का अम्ल यानी कि नाइट्रिक Acid HNO3। उसका मेजरली उपयोग किसमें किया था? विस्फोटक पदार्थ बनाने में, सोने चांदी के शुद्धिकरण में जो Acid यूज में लिया था। अमोनियम नाइट्रेट उर्वरक बनाने में नाइट्रिक Acid. सल्फ्यूरिक Acid जिसे अपन ने कहा था सल्फर की स्मेल मतलब गंधक का अम्ल, सल्फेट निर्माण में, इन सब में किसको उपयोग में लिया जाता है? H2SO4 को। नेक्स्ट अपना था एथ एसिटिक Acid जिसे अपन ने कहा था एथेनॉइक Acid, सिरका के निर्माण में, दवा के रूप में, सफ़ेदा बनाने में, इन सब में कौन से Acid का उपयोग किया था? एसिटिक Acid का। नेक्स्ट अपन ने पढ़ा था बेस के बारे में। बेस जो है वो स्वाद में खट्टे हैं, कंपेयर करके पढ़ लिया था अपन ने। OH आयन देंगे मतलब बेस है, स्वाद में कड़वे होंगे मतलब बेस है। तीन कॉन्सेप्ट अपन ने पढ़े थे, आरेनियस H प्लस देगा तो Acid, OH देगा मतलब बेस। प्रोटोजेनिक यानी कि Acid जो प्रोटॉन देगा, जो प्रोटॉन लेगा मतलब बेस यानी कि प्रोटोफिलिक ब्रॉन्स्टेड लॉरी। थर्ड किसने दिया था? लेविस ने दिया था। जो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर ग्रहण करेंगे उन्हें अपन ने कहा Acid, इलेक्ट्रॉन लोन पेयर जिन्होंने डोनेट किया उन्हें अपन ने कहा बेस। उसके बाद अपन ने देखा पीएच वैल्यू। पीएच वैल्यू क्या होती है? पावर ऑफ हाइड्रोजन या फिर potential of hydrogen. pH plus pOH is equal to 14, 0 से 7 के बीच में मतलब Acid, 7 से 14 के बीच में मतलब बेस, और 7 है तो मतलब न्यूट्रल है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक Acid और बेस। नेक्स्ट क्लास में हम कवर करेंगे सॉल्ट, पीओपी और जितने भी सोप और डिटर्जेंट है उसके बारे में। तब तक के लिए ये याद करते रहिए, रिवाइज करते रहिए, खुश रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।